Hello everyone, welcome back. आज हम पढ़ने वाले हैं विश्व स्वास्थ्य संगठन और इस टॉपिक को हम बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं और ये वीडियो जो है mains एग्जाम्स को ध्यान में रख के बनाया गया है। और इस टॉपिक के अंतर्गत जो WHO है, हालांकि अभी आजकल बहुत News में भी है, इसलिए भी ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि संभावना है कि mains में इसके क्वेश्चन लिखने के लिए आ सकते हैं। तो इस टॉपिक में हम सबसे पहले पढ़ेंगे कि WHO जो है World Health Organization है, इसके क्या उद्देश्य हैं, इसकी संरचना कैसी होती है, इसके क्या-क्या कार्य हैं और कौन-कौन से कार्यक्रम पूरे विश्व में WHO ने किए हुए हैं। ठीक है, तो इस टॉपिक को हमको बहुत डिटेल में पढ़ना है और ये वीडियो स्पेसिफिकली मैंने mains को ध्यान में रख के ही बनाई गई है, तो थोड़ी सी लंबी हो सकती है। और मेरा सजेशन आपके लिए ये है कि आप बहुत अच्छे नोट्स इस टॉपिक के तैयार करें। तो जैसे जैसे वीडियो में हम आगे बढ़ते जा रहे हैं, आप कॉपी पेन रख के बैठें और हर चीज़ जो है अच्छे से लिखते जाएं। चलिए तो शुरू करते हैं विश्व स्वास्थ्य संगठन के बारे में पढ़ना। इन चारों जो सब पॉइंट्स हैं इसमें एक एक करके हम हर चीज़ को डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। आपके यदि क्वेश्चंस होते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके आंसर जरूर करूंगा। दोस्तों सबसे पहले विश्व स्वास्थ्य संगठन की शुरुआत कहाँ से हुई? तो देखो, जैसे नाम से पता चलता है हमको, इसके एक ऐसा संगठन है जो विश्व के स्वास्थ्य के लिए काम करता है। ठीक है, तो जितनी भी स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं होती हैं उनको आपसी सहयोग के द्वारा मानक विकसित कर, करने वाली एक संस्था बनाई गई है, जिसे हम विश्व स्वास्थ्य संगठन कहते हैं। मतलब ऐसी संस्था है जो विश्व के स्वास्थ्य का ख्याल रखती है। केवल अब आपके देश में जो स्वास्थ्य मंत्रालय होता है वो आपके देश के स्वास्थ्य का ख्याल रखता है, लेकिन आजकल जो वैश्वीकरण हुआ है उसके कारण बीमारियां पूरे वैश्विक फैलने लगी हैं, एक देश से दूसरे देश में फैलने लगी हैं। तो हमको विश्व स्तर की संगठन की आवश्यकता है जो वैश्विक स्तर पर बीमारियों का नियंत्रण, समन्वयन करे और लोगों को बीमार होने से बचाए। ठीक है ना, तो ये जो संस्था है वर्तमान में इसमें 194 सदस्य हैं, 194 सदस्य हैं, एक सौ चौरानवे सदस्य वर्तमान में विश्व स्वास्थ्य संगठन से जुड़े हुए हैं। दो और सदस्य हैं जो पर्यवेक्षक संबद्ध सदस्य उनको कहा जाता है। तो मुख्य सदस्य जो हैं WHO के 194 हैं। तो ये Pre में भी पूछा जा सकता है कि WHO में कितने सदस्य वर्तमान में जुड़े हुए हैं। ठीक है, तो WHO किसके आ, किसके तहत काम करती है? तो WHO जो है हमारा जो यूनाइटेड नेशन है, संयुक्त राष्ट्र, उसकी जो 16 विशिष्ट एजेंसीज हैं उन्हीं में से एक है। मतलब यूनाइटेड नेशन वैश्विक जो संयुक्त राष्ट्र है उसके अंतर्गत बहुत सारे स्पेशलाइज एजेंसीज काम कर रही हैं। ठीक है ना, तो उन्हीं में से एक जो WHO है जो स्पेसिफिकली स्वास्थ्य के क्षेत्र में काम करता है। इसका गठन 7 अप्रैल 1948 को हुआ था। तो 7 अप्रैल जो है आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, 7 अप्रैल जो है बहुत अच्छे से याद रखना है आपको, क्योंकि 7 अप्रैल 1948 को WHO का गठन किया गया था। और 7 अप्रैल को हम विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में इसी लक्ष्य, इसी उद्देश्य के कारण मनाते हैं। क्यों मनाते हैं विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल को? क्योंकि 7 अप्रैल को 1948 ईयर में विश्व स्वास्थ्य संगठन का गठन किया गया था। इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जिनेवा शहर में स्थित है। MPPSC mains में लिखने के लिए ये थ्री मार्क्स में क्वेश्चन आ चुका है कि WHO का मुख्यालय कहाँ है। तो आपको अच्छे से याद रखना है कि WHO का मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जिनेवा शहर में है और इसका स्थापना जो है 7 अप्रैल 1948 को की गई थी। वर्तमान में इसके एक सौ चौरानवे सदस्य हैं और यह संयुक्त राष्ट्र की एक विशिष्ट एजेंसी के रूप में कार्य करता है और इसका उद्देश्य क्या है? विश्व की स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को आपसी सहयोग द्वारा सुलझाना। ये इंट्रोडक्शन मैंने आप सबको बता दिया, ये फैक्चुअल चीजें हैं, आपको अच्छे से याद रखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो भारत इसका एक स्थापना सदस्य के रूप में कार्य करता रहा है। भारत ने भी बहुत पहले इसकी सदस्यता ले ली थी, जब बना था तभी से ही। और इसका मुख्यालय जो है भारत का, इसका भारतीय मुख्यालय भारत की राजधानी दिल्ली में स्थित है, क्योंकि इनके ऑफिस होते हैं। WHO का जो ऑफिस है भारत में वो दिल्ली में स्थित है। यह एक अंतर सरकारी संगठन है, अतः सामान्यतः अपने सदस्य राष्ट्रों के स्वास्थ्य मंत्रालयों के सहयोग से कार्य करता है। तो एक सौ चौरानवे जो सदस्य हैं, देश हैं, उनके हर देश के जो स्वास्थ्य मंत्रालय हैं उनको आपस में सहयोग से अंतर सरकारी संगठन के रूप में कार्य करता है। तो हर सरकार के जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, प्रतिनिधि होते हैं स्वास्थ्य विभाग के, वो WHO में पार्टिसिपेट करते हैं और उसकी असेंबली के सदस्य वो होते हैं। वर्तमान में इसके जो महानिर्देशक हैं उनका नाम है डॉक्टर Tedros एड्रेनोम गेब्रेयेसस। ये इस साल बहुत News में रहे हैं क्योंकि इनका झुकाव थोड़ा चाइना की तरफ ज़्यादा है, इसलिए कोरोना का जो मामला हुआ इसमें इन्होंने थोड़ी प्रतिक्रिया बहुत ठंडी रही। इसलिए जो डोनाल्ड Trump जो हैं इनसे बहुत नाराज़ हैं। किनसे बहुत नाराज़ हैं? डॉक्टर Tedros से, जो वर्तमान में WHO के महानिर्देशक हैं, 2017 में चुने गए थे। 2017 से इथियोपिया के डॉक्टर Tedros जो हैं वो WHO के महानिर्देशक हैं और 2017 से ये काम कर रहे हैं। और डोनाल्ड Trump के साथ इनकी अक्सर लड़ाई चलती रहती है, क्योंकि डोनाल्ड Trump ने कहा है कि WHO ने जो है चाइना के दबाव में आकर कोरोना के लिए वैश्विक महामारी या पेंडेमिक सही समय पर घोषित नहीं किया, क्योंकि इनका झुकाव थोड़ा चाइना की तरफ ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि इन जब महानिर्देशक बनने के चुनाव हो रहे थे तो चाइना ने इनका सपोर्ट किया था।
ठीक है ना? तो डोनाल्ड Trump ने जो है WHO में जो अपना फंड अमेरिका देता है उसको कैंसिल कर दिया है कि अब भारत, अमेरिका जो है वो WHO में अपना फंड नहीं देगा। ठीक है, तो ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है। तो भारत में मुख्यालय कहाँ है? दिल्ली में। अंतर सरकारी संगठन है। वर्तमान महानिदेशक कौन है? डॉक्टर Tedros गेब्रियेसस हैं। जो महानिदेशक होते हैं वो सचिवालय के प्रमुख होते हैं, क्योंकि सचिवालय पूरे साल भर काम करता है। असेंबली के अध्यक्ष जो होते हैं वो अलग होते हैं, जो एग्जीक्यू-, एग्जीक्यूटिव बोर्ड के सदस्य होते हैं वो अलग होते हैं। जो सचिवालय होता है जो पूरे साल भर काम करता है, साल भर सजगता से जो पॉलिसीज बनती हैं उनको लागू करता है, फीडबैक लेता है, अपने फैसले देता है और उन लागू, लागू करवाने का काम महानिदेशक का जो सचिवालय है वो करता है। तो सचिवालय का जो प्रमुख है वो महानिदेशक कहलाता है। वर्तमान में है डॉक्टर Tedros. आगे बढ़ते हैं। ये एक फ्लो चार्ट है जो W T O, WHO ने अपनी वेबसाइट पर दिया हुआ है। अगर आपको यहाँ साफ नहीं दिख रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसकी लिंक मैं आपको दे दूंगा, तो आप जो है इसको वहाँ लिंक में ओपन करके इस PDF को खोल के देख सकते हैं। तो इन्होंने पूरा जो WHO का काम है उसको उन्होंने एक सिंपल PDF फ्लो चार्ट के माध्यम से समझाया है। मैं पढ़ के पढ़ देता हूँ यदि आपको ये नहीं दिख रहा है तो। जैसे पहला कह रहे हैं एक ग्लोबल हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जिनेवा में, छह इसके क्षेत्रीय कार्यालय हैं और एक सौ उनचास से ज़्यादा राष्ट्रों में इनके ऑफिस बने हुए हैं जिनमें सात हज़ार से ज़्यादा कर्मचारी काम कर रहे हैं। ठीक है ना। और पचास परसेंट से ज़्यादा जो इनकी वर्क फोर्स है वो राष्ट्रों में रह के काम कर रहे हैं। छः ग्लोबल लीडर बनाए हुए हैं जो कौन है, छः क्षेत्रीय कार्यालयों के प्रमुख हैं। ठीक है ना। 194 के आसपास सदस्य राष्ट्र हैं जो काम कर रहे हैं। तो इस क्या काम कर रहा है WHO? To connect countries, राष्ट्रों को एक साथ कर रहे हैं हम और कॉमन चैलेंज के प्रति तैयार कर रहे हैं। अगर कोई एक बड़ी समस्या आती है जैसे कोरोना प्रकार की समस्या, तो WHO कोशिश करता है कि सभी राष्ट्र जो हैं एक साथ मिलकर काम करते रहें और पार्टनरशिप को स्ट्रेंथन करना है, मतलब पार्टनरशिप को बढ़ाना है ताकि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो स्वास्थ्य के लक्ष्य हैं हमारे उनको हम प्राप्त कर सकें। तो ये WHO का एक चार्ट है, मैं आपको PDF की लिंक दे दूंगा तो आप ओपन कर लेंगे कर लेंगे। चलिए अब क्वेश्चन आता है कि WHO के उद्देश्य क्या है। ठीक है ना। तो उद्देश्य, सबसे बड़ा उद्देश्य जो आपको याद रखना है और समझना है वो ये है कि WHO चाहता है कि वैश्विक स्तर पर स्वास्थ्य सुविधाएं जो हैं लोगों को, सभी लोगों को प्राप्त हो, क्योंकि वर्तमान में जो है आय की असमता इतनी ज़्यादा है और विकसित और विकासशील की होड़ में जो गरीब और नीचे तबके के लोग हैं, उनको स्वास्थ्य सुविधाएँ नहीं मिल पाती हैं। तो WHO एक बड़ी संस्था के रूप में वैश्विक स्तर पर काम करता है और ये इसका प्रमुख उद्देश्य यही है कि वैश्विक स्तर पर प्रत्येक नागरिक को, चाहे वो किसी भी देश में हो मतलब 194 मेंबर के किसी भी सदस्य को सही स्वास्थ्य सुविधाएँ प्रदान की जाएँ और उसी प्रयास के लिए जो है WHO काम करता रहता है। ये मुख्य मैंने आपको कार्य बता दिया। इसके अंतर्गत अब हम देखते हैं कि करके क्या है। तो अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य संबंधी कार्यों पर निर्देशक व समन्वयन प्राधिकरण के रूप में कार्य करना। सबसे बड़ी अथॉरिटी कौन है? WHO है। तो जितने भी कार्य होंगे उनका निर्देशन करना और मैनेजमेंट मैनेज करना और डायरेक्ट करना उनको। और जितनी भी एजेंसियाँ विश्व में स्वास्थ्य के क्षेत्र में काम करनी, चाहे तो सरकारी हों, चाहे प्राइवेट हों, चाहे एनजीओ हों, चाहे और किसी भी प्रकार के कुछ लैब वगैरह हों, प्रयोगशालाएँ हों जो काम कर रही हैं, उन सब का सहयोग स्थापित करना ताकि पूरी दुनिया को जो है स्वास्थ्य सुविधाएँ प्राप्त हों। तो कोई भी विशेष एजेंसी है, स्वास्थ्य प्रशासन है, पेशेवर समूह है, जैसे लैब्स वगैरह होती हैं, प्राइवेट लैब होती हैं, प्राइवेट रिसर्च इंस्टीट्यूट्स होते हैं, जो स्वास्थ्य के क्षेत्र में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, उन सबसे सहयोग स्थापित करना। सरकार के अनुरोध पर स्वास्थ्य सेवाओं को मजबूत करने के लिए सहायता प्रदान करना। तो जैसे भारत है तो भारत में स्वास्थ्य सुविधाएँ की स्थिति उतनी अच्छी नहीं है तो WHO समय समय पर सर्वे करवाता है, अपने लोगों को भेजता है, वो गाँवों में जाके सर्वे करते हैं, जाँच करते हैं, अपनी जो सलाह होती है वो राष्ट्रों को देते हैं, स्वास्थ्य मंत्रालयों को देते हैं, इनके जो प्रतिनिधि होते हैं वो मंत्रालय के सदस्यों से मिलते हैं, मंत्रियों से मिलते हैं, उन सबको अपनी एडवाइस देते हैं, उनसे सलाह लेते हैं, उनको बताते हैं कि आपको क्या अपने देश में करना चाहिए। ठीक है ना। इसके अलावा वैज्ञानिक हैं और जो पेशेवर स्पेशलाइज समूह होते हैं, उन सबको सहयोग स्थापित करना और स्वास्थ्य प्रगति के क्षेत्र में काम करना। जैसे एग्जांपल बताता हूँ, जैसे कि लैब होती है, जैसे आईआईटी में एनआईटी होते हैं, बड़े-बड़े फार्मेसी कॉलेज हैं, सब जगह रिसर्च होती है। तो क्या रिसर्च कैसे लोगों के काम आ सकती है? तो साइंटिस्ट को एक प्लेटफॉर्म पर लाना, बड़े-बड़ी कॉन्फ्रेंस करवाते हैं, मीटिंग करवाते हैं ताकि उनकी फीडबैक लें और वो क्या खोज कर रहे हैं, उन सबको कैसे ग्राउंड लेवल पर हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, वो सब WHO करता है। इसके अलावा बीमारियों और मृत्युओं के कारणों की नाम पद्धति और वैश्विक मानकीकरण, कौन सी बीमारी का क्या नाम होगा, कौन से वायरस का क्या नाम होगा, आ, इनका क्लासिफिकेशन वर्गीकरण कैसे किया जाएगा, कैटेगरी क्या होगी, ये सब मानकीकरण भी है जो है वो कौन करता है, यही करता है। ठीक है। स्वास्थ्य सेवाओं को सुदृढ़ करना, सरकार को सहायता प्रदान करना, प्रशासन तकनीकी सुविधाएँ, कोई डायग्नोस्टिक किट यदि बनती है, कोई दवाई यदि नहीं बनती है जो किसी विशेष वायरस या बैक्टीरिया के खिलाफ काम करती है तो WHO बीच में आएगा कि कैसे उनका अधिक से अधिक उत्पादन हो ताकि दुनिया में जो है बराबर सभी लोगों को वो पहुँच पाए। तो ये WHO के मुख्य रूप से बड़े मेन मेन उद्देश्य मैंने आपको बताया। तीन से चार आपको याद रखना है ताकि mains में यदि उद्देश्य पे लिखने को आए तो अब ये चार से पाँच पॉइंट आप आराम से लिख पाओ। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा, ठीक है। तो ये जो है मुख्य WHO के उद्देश्य हैं। इसके बाद जो है एक तो मैंने आपको बता दिया कि मुख्य जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है, स्विट्जरलैंड के जिनेवा में। इसके अलावा छह क्षेत्रीय कार्यालय हैं जो दुनिया में अलग अलग जगह पर स्थापित किए गए हैं, ठीक है ना। तो अब देखेंगे जैसे अमेरिका में एक हो गया, अफ्रीका में एक, यूरोप में एक, पश्चिमी प्रशांत में एक, पूर्वी भूमध्य सागर में और एक दक्षिण पूर्व साउथ ईस्ट एशिया में। तो साउथ ईस्ट एशिया का जो कार्यालय है वो नई दिल्ली में है हमारे, मतलब भारत की नई दिल्ली में मुख्यालय है किसका, साउथ ईस्ट एशिया का जो क्षेत्रीय कार्यालय है WHO का वो नई दिल्ली में है। तो इनमें प्रत्येक जो हेडक्वार्टर है उसका एक निर्देशक होता है। तो ये छह निर्देशक मिलकर किसको रिपोर्ट करते हैं, वो महानिर्देशक को, जो मिस्टर Tedros अभी मैंने आपको बताए थे वो है। तो ये जो है, तो वर्तमान में जो साउथ ईस्ट एशिया के जो नई दिल्ली में क्षेत्र के निर्देशक हैं उनका नाम है डॉक्टर पूनम क्षेत्रपाल सिंह। वो अभी WHO की रीजनल डायरेक्टर ने किसकी, साउथ एशिया क्षेत्र की। तो मैं आपको अब वेबसाइट भी थोड़ा दिखा देता हूँ कि इनकी वेबसाइट कैसी होती है और ये कैसे काम करते हैं। तो इस तरीके से साउथ ईस्ट एशिया का अपना क्षेत्रीय कार्यालय इनका है। तो इसमें बहुत सारी News ये समय समय पर प्रकाशित करते रहते हैं कि क्या स्थिति चल रही है, ठीक है ना, अबाउट WHO की स्थिति क्या है, ठीक है। तो ये देखें आप इसको News को यदि पढ़ेंगे तो उसमें इसी इसी क्षेत्र के बारे में लिखा होता है। जैसे देखो बता रहे हैं कि साउथ ईस्ट एशिया में 1.9 मिलियंस नर्सेस और मिडवाइफरीज जो होती हैं, पैरामेडिकल स्टाफ है, उनकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, ठीक है ना। सर्वेलेंस टीम स्टाफ जो कोविड नाइन्टीन को फाइट करने के लिए लोगों को साथ में ये डॉक्टर पूनम क्षेत्रपाल सिंह हैं जो हमारे रीजनल साउथ ईस्ट एशिया की हेड हैं। इसके अलावा इनकी बहुत सारी रिपोर्ट्स आती रहती हैं, जैसे कि ये देखिए आप नॉन कम्युनिकेबल मतलब जो गैर संक्रमणकारी बीमारियां होती हैं वो नंबर वन किलर है साउथ एशिया रीजन में। मतलब हमारे साउथ ईस्ट एशिया जो रीजन क्षेत्र है वो गैर संक्रमणकारी जो बीमारियां होती हैं, जैसे कार्डियोवैस्कुलर हार्ट की डिसीज़ है, कैंसर है, श्वसन है, डायबिटीज़ है, इस प्रकार की बीमारियां जो हैं सबसे ज़्यादा लोगों को मारती हैं, ठीक है ना। तो ये और भी बहुत सारी रिपोर्ट है, इनको आप देख सकते हैं, टीबी के बारे में है, इमरजेंसीज के बारे में जो इनके सर्वे और रिपोर्ट्स आती रहती हैं, तो आप डिटेल में चाहें तो यहाँ से पढ़ सकते हैं। चलिए, तो ये आपको ये नाम याद रखना है। तो केवल ये याद रख लें आप कि दक्षिण पूर्व एशिया का जो क्षेत्रीय कार्यालय है वो मुख्यालय उसका नई दिल्ली में है। अब इसका संचालन कैसे करता है, ये बहुत महत्वपूर्ण है समझना। तो इसके जो संचालन है पूरा WHO के, वो उसके तीन प्रमुख अंग हैं। पहला जो प्रमुख तत्व है वो कहलाता है World Health असेंबली, विश्व स्वास्थ्य सभा। जिससे यूनाइटेड नेशंस की होती है, वैसे ही इनकी भी एक सभा होती है जिसमें 194 जो सदस्य देश हैं उनके एक एक प्रतिनिधि आते हैं। तो वो सब मिलके जो है जो साथ में बैठते हैं तो उस इकाई को जो विश्व स्वास्थ्य सभा कहा जाता है। उस विश्व स्वास्थ्य सभा में से एक एग्जीक्यूटिव बोर्ड का गठन किया जाता है जो सामान्यतः तीन साल के लिए सदस्य उसके चुने जाते हैं। और ये जो पूरे सभा में से जो है कार्यपालक बोर्ड या एग्जीक्यूटिव बोर्ड बनाया जाता है, ठीक है ना। उसके बाद एक सचिवालय होता है जो सभी पॉलिसी नीतियां ये विश्व स्वास्थ्य सभा मिलके बनाती है, उनको साल भर कैसे लागू करना, जो वित्त के निर्णय लिए जाते हैं एग्जीक्यूटिव बोर्ड के द्वारा उनको कैसे लागू करना है, ये पूरा जो साल भर का डॉक्यूमेंटेशन का काम है वो सचिवालय करता है। और सचिवालय का ही प्रमुख क्या कहलाता है, महानिर्देशक कहलाता है, जो मिस्टर Tedros के बारे में हमने देखा था, इथोपिया के रहने वाले डॉक्टर साहब, ठीक है। ये जो है तीन प्रमुख अंग हैं जो WHO के अंतर्गत काम करते हैं। तो पहला विश्व स्वास्थ्य सभा, दूसरा कार्यपालक बोर्ड और तीसरा सचिवालय। तो जैसा मैंने आपको बताया कि विश्व स्वास्थ्य सभा में जो होते हैं प्रत्येक देश के प्रतिनिधि होते हैं, यही नीति और निर्धारण का काम करता है। तो यहाँ पर जो होता है नीति निर्धारण का काम किया जाता है, ठीक है। तो सामान्यतः फरवरी में एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मीटिंग होती है और वो डिसाइड करता है कि इस बार जो विश्व स्वास्थ्य सभा बैठेगी वो किस मुद्दों पर चर्चा करेगी और किस मुद्दों पर बात होगी और कौन-कौन सी नीतियों पर चर्चा होगी और लागू किए जाएंगे, ठीक है, क्योंकि अंतिम निर्णय विश्व स्वास्थ्य सभा ही लेगी मेजोरिटी के आधार पर। तो एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मीटिंग सामान्यतः फरवरी में होती है और विश्व स्वास्थ्य सभा की जो मीटिंग है सामान्यतः मई में होती है, मतलब हर साल मई में जो है विश्व स्वास्थ्य सभा की मीटिंग होती है और कार्यपालक बोर्ड जो है फरवरी में बैठ के अपना एजेंडा डिसाइड करता है। तो विश्व स्वास्थ्य सभा ने जो निर्णय ले लिया, जो पॉलिसीज लागू कर दी, उनको लागू करना और साल भर की जो कार्य है वो काम सचिवालय करता है और उसको उसको डायरेक्ट करता है कौन, महानिर्देशक। यह संगठन ही वित्तीय नीतियों की निगरानी करता है, बजट की समीक्षा करता है, अनुमोदन करता है। कौन, विश्व स्वास्थ्य सभा, ठीक है। तो इसको आप संसद के समान समझ लें, उसकी उसके जो मंत्री मंत्री परिषद है उसको आप एग्जीक्यूटिव बोर्ड समझ लें, और जो सचिवालय होता है उसको आप सचिवालय समझ लें, उसका जो हेड है जिसको हम सेक्रेटरी कहते हैं, सचिव कहते हैं, यहाँ पर महानिर्देशक कहते हैं, बस इतना अंतर है। WHO और संयुक्त राज्य यूनाइटेड नेशन है कि मध्य में किसी भी समझौते के संदर्भ में आर्थिक और सामाजिक परिषद को रिपोर्ट करता है। तो WHO जो है अपनी रिपोर्ट सारी डिटेल्स जो है इकोनॉमिक और सोशल काउंसिल को देता है, जो यूनाइटेड नेशंस का एक भाग है।
संयुक्त राष्ट्र के सदस्य इस संगठन के सदस्य बन सकते हैं। यूनाइटेड नेशन के जो सभी सदस्य हैं वो WHO के सदस्य होते हैं। हालाँकि यूनाइटेड नेशन के सदस्य से ज़्यादा सदस्य WHO में काम कर रहे हैं। उसके बाद सचिवालय, सचिवालय में जो महानिदेशक है ऐसे तकनीकी और प्रशासनिक कर्मचारी शामिल होते हैं। तो जो प्रशासनिक कर्मचारी हैं तो टेक्निकली पूरा काम करते हैं और एडमिनिस्ट्रेशन का पूरा काम करते हैं, वो सचिवालय के अंतर्गत आते हैं। जो किसके अंतर्गत काम करेंगे? महानिदेशक के अंतर्गत। जो वर्तमान में कौन है? डॉक्टर Tedros हैं, जो कब से काम कर रहे हैं? 2017 से काम कर रहे हैं। तो ये संचालन इस तरीके से किया जाता है। तो तीनों अंगों के बारे में आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, क्योंकि ये क्वेश्चन आ चुका है कि WHO की संरचना को समझाइए। तो संरचना में ये तीनों तत्वों के बारे में आपको समझाना पड़ेगा। पहला क्या होगा? विश्व स्वास्थ्य सभा। दूसरा क्या है? कार्यपालक बोर्ड या एग्जीक्यूटिव बोर्ड। और तीसरा क्या होता है? सचिवालय। तो एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मीटिंग जब होती है तो वो निर्धारित करते हैं कि इस बार विश्व स्वास्थ्य सभा का एजेंडा क्या होगा, जो सामान्यतः फरवरी में मीटिंग करते हैं। उसके बाद मई के महीने में विश्व स्वास्थ्य सभा की मीटिंग होती है और वो सारे निर्णय लेती है। चलिए, अब WHO के पास पैसा कहाँ से आता है? तो बहुत सारे देश मिलकर WHO को पैसे देते हैं, सारे मेंबर जो सदस्य हैं वो सब पैसे देते हैं। वर्तमान में जो सबसे ज़्यादा पैसे दे रहा था वो था अमेरिका। लगभग टोटल फंड का लगभग 15 परसेंट जो था 2018 के आंकड़ों के अनुसार केवल और केवल अमेरिका प्रदान कर रहा था। कितने? लगभग 14 से 15 परसेंट के लगभग जो कुल धन है वो अमेरिका से आ रहा था। 2018 का डेटा मैंने आपको दिया हुआ है, लगभग बयालीस अरब बावन करोड़ या फिर आप पाँच सौ तिरपन मिलियन डॉलर जो कह सकते हैं फंड केवल अमेरिका ने दिया हुआ था। ठीक है, तो ये जो चार्ट है आप देख सकते हैं, इसीलिए सबसे बड़ा ज़्यादा News में था क्योंकि अमेरिका ने बोल दिया कि WHO की जो कार्यप्रणाली सही नहीं रही कोरोना को लेकर, इसलिए हम अपना फंड अब WHO को नहीं देंगे। तो ये बहुत बड़ी दिक्कत है क्योंकि पंद्रह परसेंट अमेरिका नहीं देगा तो ये चौदह दशमलव सात परसेंट जो गायब हो जाएगा अब। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अभी वर्तमान में अगर अमेरिका दे रहा है तब किसका कितना फंड है, ये आप इस डेटा को बहुत अच्छे से याद रखें। आपको फैक्चुअल कुछ चीज़ें बहुत काम आएँगी mains में उत्तर लिखने में। तो अमेरिका चौदह परसेंट दे रहा है, उसके बाद ब्रिटेन दूसरा देश है जो सबसे ज़्यादा देता है सात दशमलव आठ परसेंट, जर्मनी पाँच दशमलव सात percent, World Bank three point four percent, European Commission बारह परसेंट, कुछ और सॉरी तीन परसेंट, कुछ और इंटरनेशनल प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन हैं जैसे कि गेट्स फाउंडेशन। तो मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन है जो बिल गेट्स की वाइफ है, वो लगभग 36 करोड़ रुपए हर साल देते हैं, जो 9.7 परसेंट जो है वो इसका होता है। क्या आप समझ पा रहे हैं मेरी बात को? तो ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। भारत का बहुत कम है कंट्रीब्यूशन पॉइंट फोर एट परसेंट है और ये जो पैसा किस आधार पर दे रहे हैं, हर देश अपनी जनसंख्या और जीडीपी के आधार पर इसका कुछ निर्धारण किया जाता है। वर्तमान में 1980 के पहले से ये प्रक्रिया चली आ रही है जो अभी तक फॉलो कर रहे हैं। आप देखें कि अमेरिका इतनी चाइना इतनी बड़ी अर्थव्यवस्था होने के बावजूद टॉप टू या तीन में नहीं है। इसका मतलब ये है कि चाइना जो है उस समय की अपनी स्थिति के आधार पर अपना कंट्रीब्यूशन कर रहा है, ठीक है ना। तो फंड WHO के पास उतना रहता भी नहीं है और उसको बहुत ज़्यादा सुधार की इसमें आवश्यकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप पार्टनर और भी दूसरे तरीके से दे सकते हैं, जैसे फिलेंथ्रोपिक फाउंडेशंस होती हैं जो समा, समाज और भले के लिए जो दान देते हैं, जैसे कि बिल गेट्स है, मेलिंडा गेट्स है, बहुत सारे और लोग भी होते हैं। तो टोटल फंड में तेरह परसेंट इनका योगदान होता है। मेंबर स्टेट है, मतलब जो राष्ट्र हैं वो लगभग पचास परसेंट टोटल फंड का पचास परसेंट राष्ट्रों से ही आता है, बाकी पचास परसेंट दूसरी चीज़ों से आता रहता है। जैसे पार्टनरशिप्स करते हैं, कोई लोग दान दे देते हैं, कुछ प्राइवेट सेक्टर दान दे देते हैं, कुछ और ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जो काम कर रही हैं, बैंक वगैरह हैं वो दे देते हैं, जैसे कि वर्ल्ड बैंक दे रहा है, ठीक है। और कुछ नॉन गवर्नमेंटल एनजीओ वगैरह होते हैं वो डोनेट करते हैं। तो ऐसे मिल के जो है WHO के पास पैसा आता है और वो अपना काम करता है। तो कुछ फैक्ट्स आप जरूर याद रखें, जैसे कि इक्यावन परसेंट मेंबर स्टेट से आता है टोटल पैसा, कुछ राष्ट्र हैं जैसे अमेरिका चौदह परसेंट, ब्रिटेन सात परसेंट, जर्मनी पाँच परसेंट और Bharat point four eight percent जो है इसमें दान देता है। और चाइना इसमें नहीं है, तो ये आप एक सुधार के रूप में एक पॉइंट लिख सकते हैं कि चाइना जो है वर्तमान में इसमें नहीं आता है, इतनी बड़ी अर्थव्यवस्था होने के बावजूद, मतलब जो फंड देने की प्रणाली है उसमें सुधार की आवश्यकता है। इसके बाद WHO पैसा खर्च कहाँ कर रहा है और कैसे कर रहा है, तो टोटल जो फंड है WHO का उसका लगभग बत्तीस परसेंट फंड केवल और केवल अफ्रीका में खर्च कर रहा है, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा दयनीय स्थिति है, राष्ट्रों की अपनी स्वास्थ्य सुविधाएं बहुत कमज़ोर हैं, इसलिए WHO बहुत ज़्यादा जो फंड है वो बत्तीस परसेंट जो टोटल फंड है वो अफ्रीका महाद्वीप में खर्च कर रहा है। इसके बाद सत्ताईस परसेंट ईस्ट मेडिटेरियन, मतलब जो आप देखेंगे जो अरब पेनिनसुला वाला रीजन है वहाँ पर खर्च किया जाता है। इसमें सीरिया, जो सऊदी अरबिया के आसपास का जो क्षेत्र है पूरा, ओमन है, ठीक है ना, वो पूरा क्षेत्र है वो आ जाता है इसमें ईस्ट मेडिटेरियन में। तो वहाँ पर ये खर्च किया रहा है, क्योंकि पूरे क्षेत्र में लड़ाई झगड़ा चलते रहते हैं, सीरिया के आसपास का क्षेत्र, तो वहाँ बहुत स्वास्थ्य सुविधाएँ जो हैं WHO के द्वारा प्रदान की जाती हैं। लगभग उन्नीस परसेंट खर्चा है वो हेडक्वार्टर्स पर खर्च किया जाता है। इनके सबके कार्यालय जो होते हैं उनका जो प्रशासनिक और सचिवालय का जो खर्च होता है अधिकारियों को रखने का, उस पर खर्च होता है। इसके अलावा वेस्टर्न पे यूरोप तो बहुत डेवलप है तो बहुत कम फंड जरूरत है, साढ़े छः परसेंट है, वेस्टर्न पैसिफिक पाँच परसेंट, अमेरिका को तो और वन पॉइंट टू परसेंट है, ठीक है। साउथ ईस्ट एशिया में साढ़े सात परसेंट है। तो हमारा, हम इसी क्षेत्र में आते हैं, तो ये फंड आप याद रखना कि लगभग साढ़े सात परसेंट जो WHO का फंड है वो दक्षिण पूर्व एशिया के क्षेत्र में खर्च होता है।
अगर प्रोग्राम वाइज हम देखें तो लगभग एक बिलियन पैसा जो है WHO ने पोलियो पर खर्च किया है, जो बहुत बड़ा अमाउंट है। इसीलिए दुनिया में पोलियो पे हमने सफलता से काम कर पाया। भारत ने बहुत ही सख्ती के साथ पोलियो के प्रोग्राम लागू किए थे, क्योंकि WHO ने बहुत सहायता की थी और बहुत पैसा खर्च किया है। वन बिलियन सबसे ज़्यादा पैसा जो है WHO ने पोलियो पर काम किया है। इसके बाद जो है एसेंशियल Health और न्यूट्रिशन सर्विसेज होती हैं, प्राइमरी Health केयर है, जो मूलभूत स्वास्थ्य सुविधाएँ जो हैं उस पर खर्च किए जाते हैं। वैक्सीनेशंस पर इतना साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर खर्च किया है। उसके अलावा आउटब्रेक्स और प्रिवेंशन कंट्रोल्स होते हैं, अचानक से कोई बीमारी फैल जाती है, जैसे कि पहले इबोला फैल गया था, जीका फैल गया, अब कोविड फैल गया, तो इन सब के लिए भी सरकार के WHO के पास एक इमरजेंसी फंड होता है, उसमें से पैसे निकाल के फिर दिए जाते हैं। तो कुछ कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आप ज़रूर याद रखना, आपको बहुत काम आएगा mains में लिखने के लिए। इसीलिए मैंने बहुत सर्च करके ये जो है ये डेटा कलेक्ट किया हुआ है। आप इस वीडियो को, मेरी उम्मीद है कि आप बहुत से बहुत शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों तक ये पहुँचे। ठीक है, मेरा प्रयास यही है कि थोड़ी सी मेहनत भली हो जाए, लेकिन अच्छा डेटा, अच्छा कंटेंट आपको प्राप्त हो ताकि आप बहुत अच्छा उत्तर लिख पाएँ। और अक्सर प्रॉब्लम ये भी होती है कि Hindi में डेटा मिल नहीं पाता एक जगह। ठीक है, अब हम समझते हैं कि विश्व स्वास्थ्य संगठन की ऐतिहासिक यात्रा कैसी रही है। शुरुआत से हम अभी तक देखने की कोशिश करेंगे जो प्रमुख प्रमुख हाईलाइट क्या है। तो जब विश्व स्वास्थ्य संगठन की शुरुआत हुई थी उस समय सबसे बड़ी समस्या थी जो कम्युनिकेबल डिसीज होती हैं, जो एक से दूसरे में फैलती हैं, संक्रामक बीमारियां होती हैं। तो स्थापना के प्रमुख जो 10 वर्ष थे उसमें WHO ने जो है अपना फोकस संक्रामक बीमारियों पर किया था कि कैसे भी करके हम बीमारियों को कंटेन करना सीख जाएं। किसी एक गांव या तहसील में यदि कोई बीमारी फैलती है तो कैसे हम लोगों को जागरूक करें कि बीमारी उस क्षेत्र से बाहर ना निकल पाए। जैसे कि टीबी है तो लोग आपस में कम्युनिकेशन से फैल जाती है, तो कैसे हम लोगों को गाइड करें कि मुंह ढको, तब खांसो, या फिर कुछ क्या सिम्टम आए कि आप वहाँ तुरंत अस्पताल में आओ, आप डॉक्टर को दिखाओ। अगर खांसी में खून आ रहा है या फिर आपको लंग्स में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही, सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही, तुरंत आप अस्पताल आएँ। तो ये जागरूकता काम स्टार्टिंग से किया गया पहले दशक में। दूसरे दशक में दो प्रमुख बीमारियां जो थीं पानी के कारण, इन्फेक्शन के कारण फैल रही थीं, क्योंकि पानी में बहुत सारे इन्फेक्शंस हो जाते हैं, ठीक है ना, तो उनके लिए कीटनाशक बनाए थे जो मुख्य रूप से जाने जाते हैं, ठीक है ना। तो इन दो बीमारियों के जरूर आप नाम याद रखें। पहला था रिवर ब्लाइंडनेस और दूसरा था सिस्टोसोमियासिस। इनके जो रोगवाहक होते हैं वो पानी से फैलते हैं। तो एक समय था लोगों में बहुत ज़्यादा बीमारियां फैल रही थी, रिवर ब्लाइंडनेस और सिस्टोसोमियासिस। तो इनके लिए WHO ने बहुत एक्टिवली काम किया था और कुछ कीटनाशक बनाए थे जो उन रोगवाहकों को ख़त्म कर देते थे। तीसरे दशक में बहुत ही एक्टिवली और अच्छा काम WHO ने किया। इन्होंने विशाल अभियान चलाए, वैश्विक स्तर पर बड़े बड़े अभियान चलाए और कुछ प्रमुख बीमारियों को टारगेट किया। मुख्य रूप से छह बीमारियाँ थीं उस समय सबसे बड़ी समस्या थी, जिसमें पहला था डिप्थीरिया, टिटनेस, काली खांसी, खसरा, पोलियोमाइलाइटिस और क्षय रोग, जिसको हम टीबी कहते हैं। इन सब के लिए एक्सटेंसिव टीकाकरण और जागरूकता और मूलभूत स्वास्थ्य सुविधाएँ प्रत्येक राष्ट्र के अस्पतालों तक पहुँचाने के लिए तीसरे दशक में WHO ने बहुत ही अच्छा काम किया था। तो ये सब चीज़ें जो है टीटी के आपको देखना आप और आसानी से इंजेक्शन से लगते हैं। अभी काली खांसी होती है, मेजल्स हो जाता है, खसरा होता है, पोलियो में कितना काम किया। टीबी के लिए अपन बीसीजी की वैक्सीन लगवाते हैं जन्म के सिक्स मंथ के बाद। तो ये बीसीजी की वैक्सीन लगती है टीबी टीबी के लिए, ट्यूबरक्लोसिस के लिए, जो एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस से होता है। तो तीसरे दशक में इन छह बीमारियों पर काम करना शुरू हो गया। चौथे दशक में नाइनटीन सेवेंटीज एसी के बीच में एक प्रमुख घटना जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है और आप सबको याद रखना है, वो था कि एक वैश्विक सम्मेलन आयोजित किया था WHO ने यूनिसेफ के साथ मिलकर। कहाँ? सोवियत संघ का एक शहर है, उसका नाम है अल्मा माता। तो अल्मा माता इस कॉन्फ्रेंस या वैश्विक सम्मेलन इसको कहा जाता है, जिसमें यूनिसेफ ने और WHO के साथ मिलकर जो है सबके साथ ये वादा किया था कि 2020 तक जो है सभी के लिए स्वास्थ्य, मतलब Health फॉर ऑल, प्राथमिक स्वास्थ्य सुविधाएँ जो हैं वो प्रत्येक व्यक्ति तक 2020 तक हमको पहुंचनी चाहिए। ये उद्देश्य जो है इसका वादा किया गया था अल्मा आता कॉन्फ्रेंस, वैश्विक सम्मेलन जो अल्मा आता में हुआ था, जो सोवियत संघ का एक शहर था। ठीक है, तो इसमें क्या उद्देश्य किया गया था कि मूलभूत स्वास्थ्य सुविधाएँ तो कम से कम प्रत्येक व्यक्ति तक पहुंचनी चाहिए, ये हमारा उद्देश्य है। और कब तक पहुंचाना था? 2020 तक। तो ये बहुत बड़ा हाईलाइट है, आपको इसको याद रखना है अच्छे से। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय पेयजल आपूर्ति व स्वच्छता दशक 1990 तक माना गया। ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी जो आपने नाम सुना होगा, जिसको हम कहते हैं ORS, तो उसमें बच्चों में बहुत बड़ी समस्या होती थी कि इनको डायरिया हो जाता था, तो डायरिया के कारण बहुत सारे बच्चों की डेथ हो जाती थी, क्योंकि डायरिया होता है तो बहुत ज़्यादा पानी जो शरीर से बाहर निकल जाता है, तो लवण जो होते हैं, सॉल्ट की कमी एकदम से बॉडी में हो जाती है। तो इतनी जागरूकता नहीं थी कि बच्चों की देखभाल कैसे करें। तो WHO ने ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी जो ORS होता है उसको रिकमेंड किया कि बच्चों में डायरिया यदि होता है तो तुरंत बच्चों को जो है ORS लगातार पिलाएँ। तो डायरिया पे हमने बहुत ही अच्छा कंट्रोल पाया। तो वो भी जो है चौथे दशक के आसपास WHO का ही एक प्रमुख कदम था। तो ये आपको ऐतिहासिक यात्रा अच्छे से याद रखनी है। इसके बाद उन्नीस सौ में अब ये इंटरनेट का ज़माना था, कनेक्टिविटी का ज़माना था, तो एक इंटेलिजेंट नेटवर्क बनाया गया, global public health intelligence network.
तो इसका नेटवर्क बनाने का उद्देश्य ये था कि अगर कोई महामारी फैलती है तो तुरंत चेतावनी जो है पूरी दुनिया में, देश में इंटरनेट के माध्यम से फैलाई जाए ताकि लोग जागरूक हो जाएँ। तो ये बनाया था उन्होंने ग्लोबल पब्लिक Health इंटेलिजेंस उन्नीस में। WHO का एक रिसर्च और डेवलपमेंट विंग भी काम करता है, उसी के अंतर में जो उनको एडवाइस करता है, जिसको हम कहते हैं research and development blueprint. WHO का अनुसंधान और विकास ब्लूप्रिंट उसका नाम है। तो ये बीमारियों और उनके कारक जो है उनकी पहचान करता है और उन देशों को सूचित करता है कि ये जो बीमारी है बहुत ज़्यादा फैल सकती है, तो आप अच्छा काम करें और इसको रोकने का प्रयास करें ताकि कोई आपातकाल स्थिति ना पहुँच जाए सार्वजनिक स्वास्थ्य में, जैसे कि अभी फैल गई कोरोना के क्षेत्र में, ठीक है ना। तो ऐसी प्रकार की बीमारियाँ अगर जैसे पहले भी हुई हैं और इनने बहुत अच्छा काम किया, जैसे इबोला फैला था, जीका वायरस फैला था, निपा वायरस फैला था, तो जैसे कोई वायरस बड़ा फैलने लगता है तो WHO तुरंत सारे राष्ट्रों को मैसेज भेज देता है कि आप जागरूक हो जाओ और जो प्राइमरी टेस्टिंग है वो शुरू कर दो आप, ठीक है। इसके अलावा जैसे कि इसकी सहायता से ही जो है ये जो आर एन डी ब्लूप्रिंट था, इसकी सहायता से ही एबोला है, जीका, निपा, बहुत सारे रेस्पिरेटरी सिंड्रोम्स फैले, कोरोना वायरस, कोरोना वायरस भी बहुत पुराना है, ये तो नया जो सार्स टू है ये नया है क्योंकि इसका स्ट्रेन है ये नया, बाकी कोरोना जो है एक आ, मर्स और सार्स फैमिली का ही पुराना वायरस है जिसको हम सार्स कहते हैं ना, सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। तो वैश्विक स्वास्थ्य के लिए बड़ी बड़ी समस्या है, तो इन सब के लिए जो है ये आर एन डी ब्लूप्रिंट काम करता रहता है, रिसर्च करता है, डेवलपमेंट करता है और सदस्य देशों को समय समय पर सूचित करता रहता है। और आपको पता है एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है, तो उसके लिए भी आप देखते हैं कितनी जागरूकता फैलाई जाती है और चारों तरफ उनके जो रेड रिबन आपने देखा हो तो उसके अलग से केंद्र बनाए जाते हैं, अस्पतालों में अलग से क्षेत्र होते हैं, उसकी जागरूकता की एड बनाई जाती हैं, क्योंकि दुनिया में लगभग सैंतीस मिलियन लोग एच I we से ग्रस्त हैं, ठीक है ना। तो इनको, क्योंकि इनके ट्रीटमेंट बहुत महँगे होते हैं, तो अगर किसी व्यक्ति को एच I V होता है तो वो खुद अफोर्ड नहीं कर सकता है, तो वो फिर WHO उनको फंड देता है लोगों को कि इनका ट्रीटमेंट सस्ते में करो। तो 22 मिलियन लोगों को एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी दी जा रही है। रेट्रोवायरस एक एड्स वायरस एक रेट्रोवायरस होता है, तो जिनमें डबल स्टैंडर्ड आरएनए होता है उनको हम रेट्रोवायरस बोलते हैं। तो एंटी रेट्रोवायरस थेरेपी दी जा रही है एचआईवी के द्वारा, एचआईवी को ट्रीट करने के लिए। कुछ और Pre एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस होता है, मतलब बीमारी होने के पहले निवारक उपाय करवाए जाते हैं, लोगों को बताया जाता है, जैसे कि एड्स कैसे हो जाता है, ब्लड ट्रांसफ्यूजन से हो जाता है, जहाँ से रक्त दान किए जाते हैं। तो सही जाँच की जाए, ऐसा ना हो कि रक्तदान तो करवा दिया लेकिन व्यक्ति को एड्स था तो आपने किसी और को लगा दिया तो उसको एड्स हो गया। तो इस प्रकार की सजगता के लिए WHO fund देता है और एच I में काम कर रहा है। वर्तमान में इन्होंने अपना उद्देश्य डेंगू के लिए भी, क्योंकि डेंगू जो है विकासशील देशों में बहुत बड़ी समस्या है, मच्छरों से फैलता है। तो 2020 तक इनका उद्देश्य था कि डेंगू की होने वाली मौतों को 50 प्रतिशत कम करना है। तो इसके लिए वर्तमान में WHO काम कर रहा है। वो तो कोरोना ने सब खराब कर दिए इनके उद्देश्य। अदरवाइज WHO का ओवरऑल काम अच्छा रहा है। अभी कोरोना के कारण लोग इतने सजग हो जाएँगे अब स्वास्थ्य के प्रति कि अब बाकी सब बीमारियों के आप देखेंगे तो अचानक से डेटा जो है गिरेगा। तो सारी बीमारियाँ जो बड़ी समस्या थी सभी राष्ट्रों के लिए, उनमें बहुत सुधार अपने आप देखने को मिलेगा, क्योंकि लोग बहुत सजग हो जाएँगे अब स्वास्थ्य के प्रति। ठीक है, इसके कार्य क्या हैं? तो कार्य मैंने आपको ऑलरेडी बताए हैं, लेकिन एक, एक जनरल ओवरव्यू हम देख लेते हैं। तो जो भी सिफारिशें होती हैं, संधियां, समझौते, विनियम बनाए जाते हैं, उनके प्रस्ताव रखता है, अंतर्राष्ट्रीय नियमावली बनाता है, अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण करता है, बैक्टीरिया वायरस को क्या नाम देना है, क्या बीमारी दवाओं के नाम क्या नाम रखने हैं, कैसे दवाइयाँ पहुंचानी है, सब व्यवस्थाएँ करता है। ठीक है ना। क्षेत्र विशेष रणनीतियाँ बनाता है, तो राष्ट्रीय स्तर पर रणनीति बनाएगा, क्षेत्रीय बनाएगा, भूमंडलीय रणनीतियाँ बनाएगा, विश्व के लिए अलग बनाएगा, अलग अलग देशों को अलग बनाएँगे। इसीलिए क्षेत्रीय कार्यालय काम करते हैं कि हर क्षेत्रीय कार्यालय के अंतर्गत बहुत सारे आठ से दस बारह पच्चीस राष्ट्र हैं, तो हर राष्ट्र के अलग अलग कार्य वो करेंगे। बहुत सारी रिपोर्ट पब्लिश करते हैं, विश्व स्वास्थ्य रिपोर्ट पब्लिश करता है, विश्व स्वास्थ्य के आंकड़ों को निकालता है। बहुत डिटेल में इनका काम होता है। आप वेबसाइट पर जाके देखेंगे हर बीमारी का बहुत एनालिसिस करते हैं, कैंसर से कितने लोग मर रहे हैं, किस क्षेत्र में ज़्यादा मर रहे हैं, कौन सा कैंसर सबसे ज़्यादा डेथ करता है, कौन से कैंसर की रिकवरी सबसे ज़्यादा है, कौन सी दवाई सबसे अच्छे काम कर रही है। बहुत एक्सटेंसिव रिसर्च का ये काम करते हैं। तो ओवरऑल हम कार्य की बात करें तो उनका मुख्य कार्य ये है कि सार्वभौमिक स्वास्थ्य की वकालत करना है, जो भी जोखिम है रिस्क को पहचानना है, आपात का आपात स्थितियों में लोगों को इकट्ठा करना है, अवेयरनेस का प्रदान करना है, ठीक है, लोगों की प्रति का समन्वय करना है, मतलब मानव स्वास्थ्य और भलाई को बढ़ावा देना है। विश्व की स्वास्थ्य की रक्षा करने के लिए WHO आपके दरवाजे पर खड़ा हुआ है, ठीक है, और पूरी कोशिश करता है कि जितना फंड उसके पास है, जितना फंड उसको मिल रहा है, उसमें रह के अच्छे से अच्छा काम किया जाए। इसके जो कार्यक्रम होते हैं मुख्य रूप से इन छः सात पॉइंट के अंतर्गत ही होते हैं। जितने भी इफेक्ट होते हैं स्वास्थ्य और शिक्षा के अंतर्गत होंगे। तो स्वास्थ्य शिक्षा का मतलब होता है अवेयरनेस कैंपेन, जागरूकता के कैंपेन कराई जाती हैं, भोजन को लेकर जागरूकता करता है, खाद्य सुरक्षा व पोषण न्यूट्रिशन कुपोषण के लिए एडवाइस करता है कि क्या भोजन दो, कितनी मात्रा दो, ठीक है ना। उसके बाद स्वच्छ जल और आधारभूत स्वच्छता, तो आप कितना ही अच्छा खाना दे लो, कितना ही अच्छा ट्रीटमेंट उपलब्ध करा लो, लेकिन जब तक बीमारियाँ हो रही हैं तो सबसे पहला प्रमुख काम ये करना चाहिए कि दवा की बीमारियाँ हों ही ना। तो हो ही ना के लिए क्या करना पड़ेगा, अच्छा पानी पियो, आसपास सफाई हो, मूलभूत शौचालय की सुविधाएँ हों, ठीक है ना, खुले में मल त्याग ना हो तो बीमारियाँ कम होंगी तो कंट्रोल अच्छा होगा। अगर आप ये सोचें कि दवाई बहुत अच्छी बन जाए तब हम जाके कंट्रोल कर पाएँगे तो वो गलत अप्रोच है। मतलब बीमारियाँ तो होंगी ही होंगी फिर, मतलब ट्रीटमेंट अच्छा कर रहे हो तो वो सेकेंडरी स्टेप है, वो उसके बाद अगला चरण आता है। प्राथमिक चरण ये है कि बीमारियाँ हों ही ना, तो अच्छे पानी की व्यवस्था के लिए एडवाइस करता है, आधारभूत स्वच्छता है, स्कूलों में सही सैनिटेशन वगैरह हो। वैक्सीनेशन सबसे ज़्यादा सफल प्रोग्राम है इनका, क्योंकि वैक्सीनेशन के द्वारा बीमारियों का सबसे अच्छा ट्रीटमेंट मिलता है। और अभी इसीलिए काम हो रहा है कि कोरोना की कहीं ना कहीं वैक्सीन बन जाए, क्योंकि वैक्सीन से अच्छा कोई इलाज नहीं होता, क्योंकि वो आपकी इम्यूनिटी ही के द्वारा ही काम करती है, ठीक है ना। स्थानीय लोगों की रोकथाम और उपचार करना, मतलब किसी क्षेत्र विशेष में कोई बीमारी फैली तो वहाँ के लोगों की सुरक्षा पहले हो। सामान्य बीमारियों घावों का इलाज, मतलब प्राइमरी Health केयर, कि अगर छोटी मोटी कोई चीज़ हो रही है तो आपके क्षेत्रीय स्तर पर ही वो ठीक हो जाए, ऐसा ना हो कि वो इलाज नहीं हो पा रहा तो वो गंभीर समस्या बन गई, ठीक है, तो वो वहीं पर ठीक कर देना। अनिवार्य दवाओं की उपलब्धता, अगर मान लो कि कोरोना की दवाई आपने बनाई और आप बोलो कि अब हम उसको एक लाख रुपए की एक गोली देंगे, तो WHO राष्ट्रीय स्तर पर लोगों से मिल के काम करता है और दबाव बनाता है राष्ट्रों पर कि आप उस कंपनी पर जो आपके राष्ट्र में काम कर रही है दबाव बनाएँ कि ये दवाएँ जो है सस्ती मिलें ताकि सभी को उपलब्ध हो सकें। तो इस प्रकार से WHO के कार्यक्रम इन्हीं पॉइंट के अंतर्गत कहीं ना कहीं होते हैं और उद्देश्य सबका वही होता है कि स्वास्थ्य में सुधार हो, पोषण स्तर में वृद्धि हो। तो ये जो है आप जरूर इनको लिखें अपने उत्तर में और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। इसके बाद भारत के संदर्भ में क्या स्थिति है, तो तीन प्रमुख चीज़ें मैं पॉइंट यहाँ पे लिखे हैं, तीनों पॉइंट के डेटा के साथ आपको याद रखना है और अपने अपने उत्तर में जब भी आप लिखें या प्रैक्टिस करें इन डेटा को जरूर डालना है। भारत ने सदस्यता ली थी कब? 12 जनवरी 1948 को, ठीक है ना। मतलब जब जब इसका संविधान बन रहा था, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जो मुख्य रूप से इसका जब संविधान बन रहा था, क्योंकि यूनाइटेड नेशन बनने के बाद से ही इसकी कार्ययोजना पर काम चल रहा था, तो भारत इसका स्थापना सदस्य माना गया है। तो सबसे पहले जो इसकी प्रारंभिक मीटिंग्स हुई थी वो तब से ही 1948 से प्रारंभिक स्थिति से ही विश्व स्वास्थ्य संगठन का भारत सदस्य संगठन का सदस्य रहा है। तो तीन बीमारियाँ जो हैं बहुत ही अच्छे से, मुख्य रूप से दो बीमारियों पर WHO ने बहुत अच्छा काम किया है, ठीक है ना।
यहाँ पर ये डेट कंफ्यूज कर सकता है आपको, तो डेट आप ना भी लिखें तो भी कोई समस्या नहीं है। तो ये डेट मैं हटा देता हूँ क्योंकि कंफ्यूज करेगी, इतना ज़्यादा लिखने की आवश्यकता नहीं। हम बस ये याद रखेंगे कि 1948 में भारत जो है WHO का सदस्य बन गया था। तो प्रमुख जो बीमारी थी वो थी चेचक की। स्मॉल पॉक्स के कारण बहुत ज़्यादा ये वायरल डिसीज है, वायरस के कारण होती है और बहुत ज़्यादा लोगों की मृत्यु होती थी भारत में। तो ये डेटा बड़ा चौंकाने वाला है कि उन्नीस सौ सड़सठ में जो विश्व में कुल मौतें हो रही थी चेचक के कारण, उसमें पैंसठ परसेंट के आसपास जो है केवल भारत में हो रही थी। तो कितनी गंभीर समस्या है कि विश्व में जो मौतें हो रही हैं चेचक से, उसका पैंसठ परसेंट केवल भारत में हो रहा है। तो उन्नीस सौ सड़सठ में WHO ने भारत में जो है चेचक उन्मूलन कार्यक्रम भारत में शुरू किए थे, जिसको हम I C E P कहते हैं, intensive small pox eradication programme. Intensive small pox eradication programme, गहन चेचक उन्मूलन कार्यक्रम उन्नीस सौ सड़सठ से भारत में चलाए गए और 10 साल में भारत ने बहुत अच्छा काम किया और चेचक का उन्मूलन भारत ने, भारत से चेचक का उन्मूलन कर दिया गया। मतलब उसके बाद से जो है एक महामारी के रूप में चेचक नहीं देखा जाता है, भारत ने बहुत अच्छा कंट्रोल कर लिया है, ठीक है ना। तो ये बहुत बड़ी सफलता थी कि पैंसठ परसेंट से उन्मूलन पर आ जाना। तो सड़सठ से शुरू होकर सतहत्तर तक, मतलब केवल 10 वर्ष में चेचक से उन्मूलन पर WHO ने भारत की सहायता कर दी, जो एक बहुत ही अच्छा सफल कार्यक्रम माना गया, क्योंकि इतना खतरनाक स्थिति थी कि पैंसठ परसेंट मौतें केवल भारत में हो रही थी, लेकिन सड़सठ से लेकर सतहत्तर के बीच में चेचक का उन्मूलन कर दिया गया भारत से। किसकी सहायता से? WHO की सहायता से। दूसरा चेचक हो गया, उसके बाद आता है पोलियो। पोलियो का जो उन्मूलन कार्यक्रम है वैश्विक स्तर पर 1988 के आसपास से शुरू हुए थे, ठीक है ना, भारत में। तो WHO ने भारत में उन्नीस सहायता की गवर्नमेंट के साथ मिलकर उन्नीस सौ अट्ठासी से पोलियो उन्मूलन पहल जो होती है, ग्लोबल पोलियो एरेडिकेशन इनिशिएटिव की शुरुआत की गई, ठीक है ना। उसके बाद बहुत ही लोगों को जागरूक किया गया, सारे सेलिब्रिटी सामने आए कि दो बूंद जिंदगी के नाम से स्लोगन्स बनाए गए। 2012 में और गहन उसको दोबारा किया गया, ठीक है ना। पाँच वर्ष तक के कम बच्चों को सबको पोलियो का टीका लगाया, दो बूंद जिंदगी के नाम से चलाए गए। और 2014 में भारत को एंडेमिक देशों की सूची से बाहर कर दिया, मतलब अब पोलियो जो है भारत में एंडेमिक बीमारी नहीं है, बहुत ही कम जो होते हैं इसके केस वर्तमान में देखे जाते हैं। तीसरा होते हैं गैर संक्रामक रोग। सबसे ज़्यादा जो मौतों का जो नंबर वन कारक है वो संक्रामक बीमारियां नहीं है, वो गैर संक्रामक बीमारियां हैं। आपको याद रखना, क्योंकि विश्वास नहीं होता लोगों को। तो जो बैक्टीरिया वायरस के कारण बीमारियां होती हैं वो सारी संक्रामक होती हैं, लेकिन ये जो बीमारियां हैं वो बीमारियों से सबसे ज़्यादा मौतें नहीं होती हैं, सबसे ज़्यादा संक्रामक गैर संक्रामक बीमारियों से मौतें होती हैं, जैसे कि डायबिटीज़ है, कैंसर है, हार्ट से संबंधित बीमारियाँ। कुल मौतों का केवल सत्तर परसेंट जो है केवल इन्हीं बीमारियों से हो जाती हैं, गैर संक्रामक बीमारियों से, ठीक है। और लगभग चार दशमलव एक करोड़ लोगों की मौत सामूहिक रूप से इन बीमारियों के कारण हो जाती है। तो WHO ने बहुत ही इनिशिएटिव लेके काम किया है और लोगों को सजग करने का प्रयास किया है, ठीक है ना। और उसने प्रमुख प्रमुख कारण बताया। प्रमुख कारण ये है कि जैसे कैंसर क्यों हो रहा है लोगों को या हार्ट की बीमारियां क्यों हो रही हैं, तंबाकू का बहुत ज़्यादा उपयोग करते हैं, बहुत ज़्यादा सेडेंटरी लाइफ स्टाइल है, शारीरिक निष्क्रियता होती है, शराब का बहुत इस्तेमाल करते हैं, सही आहार नहीं है और अपने क्षेत्र में वायु प्रदूषण सबसे बड़ी समस्या है। तो श्वसन से संबंधित जो बीमारियां हैं अपने इसलिए हो रही हैं क्योंकि अपने यहाँ एयर पॉल्यूशन बहुत ही ज़्यादा है। उसके बाद है जो पंद्रह से उन्नीस वर्ष के बच्चों में आत्महत्या मृत्यु का दूसरा कारण है। तो ये सब बात की बात है, लेकिन प्रारंभिक कारण जो है वो गैर संक्रामक बीमारियां हैं, तो आपको ये डेटा अच्छे से याद रखना है। तो भारत के संदर्भ में ये तीन पॉइंट आपको अच्छे से याद रखना है और ये डेटा आप अच्छे से लिख लें और उसको बार बार प्रैक्टिस करें और आप अपने उत्तर में लिखेंगे तो आप बहुत अच्छा उत्तर लिख पाएंगे। उपलब्धियां क्या रही हैं? बहुत अच्छी उपलब्धियां रही हैं WHO की शुरुआत से ही लेकर, ठीक है ना। तो बहुत ही सुधार देखने को मिला है और जितने भी सुधार हुए हैं उसमें सबसे आधारभूत और केंद्रीय भूमिका जो वैश्विक स्तर पर WHO ने निभाई है, उन्नीस सौ पचपन पचपन में जीवन प्रत्याशा अड़तालीस वर्ष थी, जो उन्नीस सौ पचासी में बढ़ के उनहत्तर हो गई। ये भारत की स्थिति नहीं है, विश्व की है। भारत में तो और बुरी स्थिति थी। उन्नीस सौ पचपन में एक व्यक्ति औसत रूप से अड़तालीस वर्ष जिंदा रहता था, जो पचासी में आके मतलब तीस वर्ष में उनहत्तर हो गया। तो ये जागरूकता और बीमारियों का इलाज और राष्ट्रीय स्तर पर समन्वयन WHO के द्वारा संभव हो पाया। शिशु मृत्यु दर जो है प्रति हजार जन्म लेने वाले शिशुओं पर पाँच वर्ष तक के जो कम होते हैं, एक सौ अड़तालीस मौतें हो जाती थी एक हजार में। वर्तमान तो बाद में कितनी हो गई है? उनसठ हो गई केवल और केवल। ये बहुत सुधार है। बहुत जागरूकता के कार्यक्रम इन्होंने चलाए वैश्विक स्तर पर कि कैसे जनसंख्या नियंत्रण किए जाएं। तो जागरूकता के कारण देखो आप तो राष्ट्रों ने फिर कानून बनाए और अभियान अपने अपने देशों में चलाए। तो भारत में चलाया गया कि बच्चे दो ही अच्छे। तो जनसंख्या नियंत्रण हेतु आयोडीन युक्त नमक के बहुत अभियान चलाए गए, क्योंकि आपको पता है कि लोगों को गॉइटर हो जाता था, इसको हम घेंगा बोलते हैं, आयोडीन युक्त नमक खाने से। तो सरकार ने अब कानून बना दिया है कि बिना आयोडीन मिलाए नमक देश में नहीं बेचा जाएगा। तो अब, अब बीमारियां बहुत कम हो गई हैं। चेचक, पोलियो जैसी प्राचीन बहुत घातक बीमारियां थी। पहले चेचक फैलता था तो पूरे गांव के गांव तबाह हो जाते थे। हैजा फैलता था, प्लेग जिसको बोलते हैं, चूहों के कारण फैलता है, तो हजार हजार दो दो हजार की जनसंख्या वाले पूरे पूरे गांव तबाह हो जाते थे। तो इन सब बीमारियां अब खत्म होने की कगार पर पहुंच गई हैं। और उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण कार्यक्रम क्या है WHO का? टीकाकरण प्रोग्राम। तो हर चीज़ के टीके लग जाते हैं आजकल। तो वो जो शुरुआत है WHO की, वो टीकाकरण को सफलता ने बहुत ही अलग लेवल पर ले गया। तो आज आप देखोगे हर चीज़ के टीके लगते हैं, टीबी, बीसीजी का टीका लगता है, इन्फ्लुएंजा है, हेपेटाइटिस है, पोलियो है, सब चीज़ के टीके लगाए जा रहे हैं क्योंकि उसमें इम्यूनिटी बहुत अच्छा काम करती है। ये उपलब्धियाँ हैं WHO की, कुछ कुछ आपको याद रखना है। आप और भी जोड़ सकते हैं, आप और कहीं से आपको डेटा मिले लिखने के लिए तो आप वो इसमें ऐड कर दें और अपने नोट्स को कंप्लीट कर लें और समय समय के साथ उसको अपडेट करते रहें। लेकिन प्रमुख प्रमुख चीज़ें जो हैं आपको ये डेटा याद रखना पड़ेगा, तभी आपका उत्तर बहुत अच्छा हो पाएगा। इसके बाद ये आप देखेंगे ये इस प्रकार से जो है World Health Organization अवेयरनेस की फ़ोटो जारी करता है, तो ऐसे पोलियो के लिए इसे बूंद ड्रॉप दी जा रही है। चुनौतियाँ क्या हैं अब? तो चुनौतियाँ सबसे बड़ा होता है वित्त की उपलब्धता। तो बहुत ज़्यादा निर्भरता है जो प्राइवेट एजेंसियों पर है। राष्ट्रों ने जैसे कि अब डोनाल्ड Trump ने मना कर दिया कि हम फंड नहीं देंगे, तो WHO के सामने बहुत बड़ी समस्या है, काम करना है, बड़ी बड़ी पॉलिसीज चल रही हैं, एड्स काम चल रहे हैं, जागरूकता काम चल रहे हैं, तो वो कैसे होंगे? तो वित्त पोषण की निर्भरता बहुत बड़ी समस्या है। जैसे कि private Bill Gates, Melinda Gates foundation पैसे देते हैं, कल वो भी मना कर दें कि नहीं देना हमें, तो क्या करेंगे फिर? ठीक है, तो अपर्याप्त वित्त पोषण, योजना कर्मचारी पदाधिकारियों की कमी होती है, पर्याप्त स्टाफ नहीं मिल पाता, पर्याप्त एजुकेटेड और स्किल्ड स्टाफ नहीं मिल पाता अलग अलग हेडक्वार्टर्स में। और कभी कभी ये देखा गया है कि WHO ने सही समय पर रिस्पॉन्ड नहीं किया। जैसे वर्तमान में कोरोना के कारण भी WHO की बहुत बुराई हो रही है। ऐसे पहले उन्नीस सौ पंचानवे में इबोला वायरस जब दक्षिण अफ्रीका के आसपास और अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में फैला था, तब भी तीन महीने तक जो है WHO ने बहुत सक्रियता से काम नहीं किया, जिसके कारण दुनिया में बहुत ही क्रिटिसाइज किया गया WHO को। ठीक है ना। तो उन्नीस सौ पंचानवे में अफ्रीका के कांगो देश में जो है इबोला वायरस का प्रकोप फैला था, तो वहाँ पर इनकी प्रतिक्रिया बहुत ढीली रही। तो ये चुनौतियाँ हैं कि आपको ऐसी सूचना, अधिसूचना और निगरानी प्रणाली डेवलप करनी है कि सही समय पर जो है आप एक्टिव हो जाएँ और लोगों को जागरूक करना शुरू कर दें। दूसरा होता है कि किसी बीमारी को ग्लोबल Health इमरजेंसी डिक्लेयर की जाती है, तो वो WHO करता है कि ये बीमारी जो है ग्लोबल Health इमरजेंसी के अंतर्गत आएगी। तो उसमें क्या होता है, फिर बहुत ही राष्ट्र सक्रिय हो जाते हैं उस बीमारी को लेकर के। तो ग्लोबल Health इमरजेंसी को ये फेक कहा जाता है, मतलब public health emergency of international concern. जैसे कि कोरोना को डिक्लेयर किया WHO ने, लेकिन बहुत बाद में किया, सही समय पर नहीं किया, क्योंकि चाइना के साथ कल कनेक्शन मैंने आपको प्रारंभ में बता दिया। तो ये WHO declare करता है कि एक इमरजेंसी आपातकाल की स्थिति पहुँच गई किसी एक बैक्टीरिया वायरस के कारण, ठीक है ना। तो ये भी चुनौती है कि सही समय पर आपको सही निर्णय लेना होता है, नहीं तो बाद में लोग बुराई करते हैं। अब जलवायु परिवर्तन बहुत बड़ी समस्या है, तो नई नई बीमारी है, नए नए बैक्टीरिया वायरस उनमें उत्परिवर्तन हो रहा है, म्यूटेशन हो रहा है, तो वो निकल निकल के बाहर आ रहे हैं, तो नई नई बीमारियाँ पैदा हो रही हैं। तो इतना ज़्यादा पोल्यूशन फैल रहा है कि अब रेस्पिरेटरी श्वसन से संबंधित बीमारियाँ बढ़ती जा रही हैं। तो WHO के सामने बहुत बड़ी चुनौती है कि इनको कैसे लड़ा जाए, प्रदूषण को लड़ना है, ठीक है ना, जलवायु परिवर्तन को लड़ना है, नई नई बीमारियाँ पैदा हो रही हैं। लोगों को जागरूक करना है कि तंबाकू, शराब, ये जो वसायुक्त उत्पाद होते हैं, ट्रांस फैट से लेके जो कोलेस्ट्रॉल वाले उत्पाद आते हैं, लोगों को कैसे समझाएँ कि स्वास्थ्य को ठीक रखें। तो ये प्रमुख प्रमुख चुनौतियाँ हैं। सबसे सबसे मेन चुनौती जो है वो ये है कि वित्त पोषण की है, और दूसरा है कि सही निगरानी तंत्र का विकास करना है ताकि सही समय पर जो है ग्लोबल इमरजेंसी डिक्लेयर की जा सके। ये word F H E I C बहुत ही News में रहा है इस साल, तो ये थ्री मार्क्स में पूछा जा सकता है। तो आप जरूर अच्छे याद रखें कि हम उसको ग्लोबल Health इमरजेंसी बोलते हैं, साइंस की भाषा में उसको public health emergency of international concern कहा जाता है, जिसको हम ग्लोबल पेंडेमिक कहते हैं। तो दोस्तों ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो पुराने एग्जाम्स में आए हुए हैं। 2017 के mains में लिखने के लिए आया था कि WHO के उद्देश्य का वर्णन कीजिए। थ्री मार्क्स में आया था कि मुख्यालय बताइए कहाँ है। 2016 में हंड्रेड वर्ड्स में आया था कि इसकी संरचना पर प्रकाश डालिए। तो संरचना में आप बता देंगे वही कि एक विश्व स्वास्थ्य असेंबली होती है, दूसरा एक एग्जीक्यूटिव बोर्ड होता है और तीसरा एक सचिवालय होता है जिसका प्रमुख कौन होता है, महानिदेशक होता है। इस संरचना के बारे में थोड़ा थोड़ा लिख सकते हैं। इंट्रोडक्शन में आप लिख दीजिए कि इसका स्थापना कब हुई, इसका मुख्यालय कहाँ है, इसका प्रमुख कार्य क्या है, उद्देश्य क्या है, और बाकी मेन बॉडी में अपना पूरा आंसर लिख दीजिए। ये क्वेश्चन आया था 2015 में, थ्री हंड्रेड वर्ड में आया था, मतलब बहुत ही आपको लगभग तीन पेज में इसका आंसर लिखना था कि विश्व स्वास्थ्य संगठन की संरचना व कार्यों का उल्लेख कीजिए। तो संरचना तो आपको ये तीनों बोर्ड के बारे में बताएंगे, आपको एक डेढ़ एक पेज में लगभग हो जाएगा वो। फिर आप उसके कार्यों का उल्लेख कीजिए, तो उद्देश्य बता दीजिए दो तीन लाइन में, उसके बाद फिर कार्य लिख लें कीजिए। कार्यों में कौन कौन से कार्यों में सफलता प्राप्त की है, तो आप पोलियो और चेचक के बारे में बताइए, वो डेटा मैंने आपको बताया वो भी आप लिख दीजिए, ठीक है ना। उसके बाद आप, आप बाकी के कार्य बताइए कि कौन कौन से जो ऐतिहासिक हाईलाइट्स मैंने आपको बताई हैं उनका जिक्र कीजिए आप कि ये प्रमुख कार्य किए हैं, और वर्तमान की थोड़ा बहुत चुनौतियों के बारे में भी लिख सकते हैं आप। और पूरे देश को कैसे इकट्ठा करना है, पूरी दुनिया को कैसे इकट्ठा रखना है, क्योंकि अब विश्व जो है वैश्वीकरण ऐसा हो गया है कि अब इंटरकनेक्टेड हो गए हैं। अब अब एक देश में बीमारी फैलती है तो बहुत मुश्किल हो जाता है उसको कंटेन कर पाना, क्योंकि दुनिया पूरी जुड़ी हुई है। डेली एरोप्लेन्स फ्लाइट की हर सौ सौ फ्लाइटें आपके एयरपोर्ट से होके गुजर रही हैं, तो बहुत मुश्किल हो जाता है। तो WHO की जिम्मेदारी भविष्य में बहुत बढ़ गई है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप लाइक कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दें। और एक चीज़ मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सही लोगों पर, सभी लोगों तक ये जानकारी सब तक पहुँचे और ताकि अधिक से अधिक लोग इसका फ़ायदा ले सकें। इन वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है। तो मेरी उम्मीद है कि आपको सब कुछ पसंद आया होगा। आप, आप अपना कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा, और आप एक बार और वीडियो देखें, अच्छे नोट्स बनाएं और रिवाइज़ करें, तो आपको ये जो डेटा है वो फैक्चुअल चीज़ें अच्छे से याद हो जाएंगी। ठीक है दोस्तों, फिर मिलेंगे। All the best.